हेलो students, आप लोग कैसे हैं? तो आज से हम लोग शुरू करेंगे ज्योमेट्री। क्या शुरू करेंगे आज से हम लोग? ज्योमेट्री, लाइंस एंड एंगल्स। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझेंगे लाइन के बारे में। What is line? Line chapter का नाम है लाइंस एंड एंगल्स। तो व्हाट इज लाइन? लाइन क्या होता है? लाइन क्या होता है? आपने पढ़ा होगा छोटे क्लासेस में लाइन, लाइन सेगमेंट, रे वगैरह पढ़ा होगा। तो लाइन क्या होता है? एक वन डायरेक्शनल फिगर होता है। क्या होता है? वन डायरेक्शनल फिगर होता है, स्ट्रेट। जब भी आप लाइन की बात करेंगे मैथमेटिक्स में तो आप स्ट्रेट लाइन ही के बारे में बात करेंगे। ठीक है, लाइन मीन्स स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो स्ट्रेट वन डायमेंशनल फिगर होता है जिसकी कोई थिकनेस नहीं होती है। लाइन हैव नो थिकनेस, उसके पास कोई थिकनेस नहीं होती है। तो लाइन लिख लीजिए, a straight, straight one dimensional figure, one dimensional figure, straight one dimensional figure, a straight one dimensional figure having, having no thickness, having no thickness and can be extended, can be extended, can be extended up to infinity, up to infinity. आप उसको इन्फिनिटी तक एक्सटेंड कर सकते हैं। ठीक, up to infinity. A straight one dimensional figure having no thickness and can be extended up to infinity. यही लाइन की डेफिनेशन होती है जो आपने छोटे क्लासेस में भी पढ़ा होगा। वन डायमेंशनल, ठीक, यही होती है लाइन, स्ट्रेट होती है। दिखने को इसमें थिकनेस दिख रही है, लेकिन ज्योमेट्रिकली इसके पास कोई भी थिकनेस नहीं होती है। ज्योमेट्रिकली इसके पास कोई भी थिकनेस नहीं होनी चाहिए। ठीक है, line does not contain any thickness. Otherwise जब हम स्क्वायर का एरिया निकालते, स्क्वायर का एरिया निकालते, इस तरह से स्क्वायर का एरिया निकालते, तो आपका ये साइड होता, ठीक, ये साइड हम लोग लेते। तो अगर लाइन की भी कुछ विड्थ होती, कुछ थिकनेस होती, तो उसकी थिकनेस को भी ऐड करना पड़ता, उसकी थिकनेस को भी ऐड करना पड़ता, ठीक है। तो हमारा मेजरमेंट यहाँ पर बदल जाता, ठीक है। इसलिए line have no thickness, line के पास कोई भी थिकनेस नहीं होती है और उसको एक्सटेंड किया जा सकता है इन्फिनिटी तक, ठीक है। ये जो एरो दिख रहा है वो एक्सटेंशन का एरो दिख रहा है, ठीक है, एक्सटेंशन का एरो दिख रहा है। अब एंगल के बारे में बात कर लीजिए, लाइन समझ में आ गया। एंगल, एंगल, एंगल क्या होता है, एंगल क्या होता है देख लीजिए, पहले डेफिनेशन देख लीजिए। यूनियन ऑफ, यूनियन ऑफ, इसको हटा दें, union of two rays, two union of two non collinear rays, union of two non collinear, मतलब एक लाइन में नहीं होंगे, non collinear rays, union of two non collinear rays having, having same initial point, having same initial point, initial point, ठीक। टू नॉन कोलिनियर रेज, यानी जो रेज होंगी वो नॉन कोलिनियर होंगी। जैसे आप ये हमने रे बना दिया और एक रे ये बना दिया, ठीक है, ये दोनों रेज एक के ऊपर एक नहीं होंगी, नॉन कोलिनियर रेज होंगी, ठीक है, और उनका जो इनिशियल पॉइंट होगा वो सेम होगा, ठीक है। तो इसी को आप कहते हैं क्या, angle. Union of two non collinear rays having same initial point is called an angle, ठीक है,
अब देखिएगा।
इज कॉल्ड एन एंगल। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? जैसे हमने यहाँ पर एक एंगल बनाया, ठीक, एंगल बना, एंगल, ठीक, दो रे आपस में मिले, इनका कॉमन या फिर सेम इनिशियल पॉइंट है, ठीक है। अब देखिएगा ये जो कहलाता है ये कहलाता है वर्टेक्स। क्या कहलाता है? वर्टेक्स, वर्टेक्स कहलाता है। और ये दोनों जो आपकी रेज दिख रही हैं, रेज, ये दोनों जो रेज दिख रही हैं इनको बोलते हैं आर्म्स। क्या? आर्म्स, ठीक है, आर्म्स बोलते हैं। यानी एंगल का जो कॉमन पॉइंट है उसको वर्टेक्स बोलते हैं और जो रे है उसको हम लोग आर्म्स बोलते हैं, आर्म्स ऑफ द एंगल, ठीक है। अब एक और चीज़ देखिए, अब हम लोग एंगल लिखते कैसे हैं ये देख लीजिए। यह आपका कॉमन पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर हमने मान लिया ए है, यहाँ पर मान लिया बी है, यहाँ पर मान लिया सी है, ठीक है, ठीक है। तो इस एंगल को हम लोग लिखते कैसे हैं, लिखेंगे हम लोग इसको एंगल, ठीक है। जहाँ पर एंगल, जहाँ पर कॉमन पॉइंट होगा, जो कॉमन पॉइंट होगा उसको बीच में लिखते हैं, ठीक है। जो आपका कॉमन पॉइंट होता है उसको आप बीच में लिखते हैं। तो क्या लिखेंगे, एंगल चाहे ए बी सी लिख दीजिए या सी बी ए लिख दीजिए, यानी एंगल ए बी सी, ठीक। यानी जहां पर कॉमन पॉइंट मीट हो रहा है, जो कॉमन पॉइंट आपका है वहां पर ये जो कॉमन पॉइंट जहां पर मिल रहा है वो चीज़ आपकी कहां पर होनी चाहिए, बीच में, ठीक है, एंगल ए बी सी, ठीक। अब इसको और कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं एंगल सी बी ए भी लिख सकते हैं, ठीक है, सी बी ए भी लिख सकते हैं, ये बातें सेम हैं, सी बी ए लिख सकते हैं, बी बीच में, ठीक। और इसको क्या लिख सकते हैं, और इसको हम लोग लिख सकते हैं एंगल बी, सिर्फ और सिर्फ इसको हम लोग एंगल बी भी लिख सकते हैं। एंगल बी भी लिख देंगे तो इट मीन्स यहाँ पर इसी एंगल ए बी सी की बात होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बी में कोई और पार्टीशन नहीं है। अब अगर आप बी का यहाँ पर नाम दे दीजिए अल्फ़ा, यहाँ पर नाम दे दीजिए अल्फ़ा, तो इसको आप एंगल अल्फ़ा भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये एंगल को रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं ये हम बता रहे हैं, तो आप एंगल अल्फ़ा भी ऐसे लिखा जा सकता है, ठीक है। लेकिन जब आप बीच में से कोई एक लाइन सपोज कीजिए हमने यहाँ पर ड्रॉ कर दी, ठीक, यह आपका डी है, यह आपका डी है, तब आप इस एंगल को एंगल बी नहीं बोलेंगे, ठीक है। अब आप इस एंगल यहाँ पर बनने वाले एंगल को आप एंगल बी नहीं बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि एंगल बी बोलने से क्या हो गया, एंगल बी जब आप बोलेंगे तो आपका ये वाला ट्रायंगल, ये वाला एंगल भी हो सकता है, हो सकता है ये वाला एंगल भी हो सकता है, हो सकता है ये वाला भी एंगल हो सकता है। तो आप इस केस में एंगल बी बोलना गलत है, इस केस में एंगल बी बोलना कैसा है, गलत है, आप नहीं बोल सकते हैं, ठीक है।
इस केस में क्या बोला जाएगा, एंगल ए बी डी, इस वाले एंगल को, इस वाले एंगल को क्या बोलेंगे, एंगल ए बी डी बोलेंगे, ठीक। और जो आपका ये नीचे वाला एंगल है, इस वाले एंगल को क्या बोलेंगे, एंगल सी बी डी या D B C, angle D B C बोलेंगे, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत, ये समझ में आ रहा है सारी चीज़ें? चलिए नोट करिए, ठीक है। आप देखिए, अब आपका ये मान लीजिए एंगल है, ये आपका एंगल है, ठीक, ए या बी ए सी ऐसे लिखिए, ठीक है, बी ए सी, ठीक है। इसको आप क्या लिखेंगे, ये क्या एंगल है, एंगल बी ए सी है, ठीक है। ए बीच में आना चाहिए, जहाँ पर एंगल फॉर्म हो रहा है वो कहाँ आना चाहिए, बीच में, या फिर एंगल सी ए बी भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत। अच्छा, इसके अंदर के जितने भी पॉइंट्स हैं, इसके अंदर एंगल के अंदर, क्योंकि ये रे तो इनफाइनाइट तक जाएगी, ये भी रे इनफाइनाइट तक जाएगी, तो इस एरिया में आने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो इंटीरियर ऑफ एंगल कहलाएंगे। क्या, इसके अंदर एंगल के अंदर आने वाले जितने पॉइंट्स हैं उसको क्या कहेंगे, interior of angle, interior of angle, यानी एंगल के अंदर, एंगल के अंदर की बात, ठीक है। और इसके बाहर आने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, इसके बाहर आने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, ठीक है, उसको आप क्या कहेंगे, इसके बाहर जितने आने वाले पॉइंट हैं और इस एंगल पर आने वाले पॉइंट को छोड़कर, ठीक है, कुछ पॉइंट्स एंगल पर भी आ रहे होंगे, एंगल के ऊपर भी आ रहे होंगे, तो उस पॉइंट को छोड़कर और अंदर के पॉइंट को छोड़कर क्या कहलाएगा, exterior of angle, exterior of angle, angle का बाहर, एक्सटीरियर ऑफ एंगल, ठीक है। यानी इसके अंदर वाला पार्ट और खुद एंगल पर जितने पॉइंट्स आ रहे हैं उन दोनों को छोड़ करके जो पॉइंट्स बाहर मिलते हैं पूरे सराउंडिंग्स में, ठीक है, वो क्या कहलाएंगे, एक्सटीरियर ऑफ एंगल। यानी इंटीरियर ऑफ एंगल और एक्सटीरियर ऑफ एंगल में किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम, यहाँ तक कोई दिक्कत? आप देखेंगे कॉन्ग्रुएंट एंगल्स, ठीक, कॉन्ग्रुएंट एंगल्स, Congruent angles. आपने कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल पढ़ा होगा और कॉन्ग्रुएंसी भी पढ़ी होगी, S S S congruency, S A S congruency, A S A congruency, ठीक है। तो यहाँ पर कॉन्ग्रुएंसी ऑफ ट्रायंगल था वो, यहाँ पर ये क्या है, कॉन्ग्रुएंट एंगल्स। दो एंगल कब कॉन्ग्रुएंट होते हैं, दो एंगल्स कब कॉन्ग्रुएंट होते हैं, वे दोनों जब इक्वल होते हैं तभी वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। लिख लीजिए यहाँ पर, when two angles, two angles are equal, when two angles are equal then they are called, then they are called congruent angles, congruent angles, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत? जैसे, जैसे ये आपको एक एंगल यहाँ पर दिया हुआ है, एंगल ए बी सी, ठीक, इसको एंगल वन दिया, ठीक, और एक एंगल और आपको यहाँ पर दिया है डी ई एफ, ठीक, ये एंगल टू है, ठीक, ये एंगल टू है, या को टू लिखिए, ठीक। तो इफ, इफ एंगल वन, यानी इसका angle one is equals to angle two, angle two, angle one is equals to angle two होगा, तभी क्या कहलाएंगे, that implies they are congruent, that implies they are, they are congruent, तभी वे क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक, कॉन्ग्रुएंट तभी होंगे आप, ठीक है। दो एंगल्स कब कॉन्ग्रुएंट होंगे, जब वो इक्वल होंगे, ठीक है, जब वो कैसे होंगे, इक्वल होंगे, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब देखिए मेजर कैसे कहते हैं एंगल को, मेजरमेंट ऑफ एंगल को आप मेजर कैसे कहते हैं, मेजरमेंट ऑफ एंगल। ये छोटे-छोटे टर्म्स हैं जो आपको शुरुआत में आने चाहिए, ठीक है, शुरुआत में आने चाहिए आपको, ठीक। ये आपके छोटे-छोटे टर्म्स हैं। जैसे कहा जाए ये आपका एंगल है, तो भाई साहब सबसे पहले लोग पूछते हैं कितने डिग्री एंगल है, कितने डिग्री एंगल, ये सवाल उठता है सीधे सीधे। यानी अगर ये ए बी सी है, ठीक, तो कितने डिग्री का एंगल, यही लोग पूछते हैं, ठीक। मान लीजिए ये वन है, ठीक, तो एंगल वन, एंगल वन जो है, सपोज कीजिए कि ये आपका कितना है, फोर्टी डिग्री, फोर्टी डिग्री। तो यहाँ से आपको बात समझ में आ गई कि एंगल का जो मेजरमेंट होता है वो डिग्री में होता है, हालांकि रेडियन में भी होता है, ग्रेड में भी होता है, ठीक है, एंगल का मेजरमेंट, लेकिन सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो है डिग्री। आप टेंथ में पढ़ेंगे रेडियंस के बारे में, ग्रेड के बारे में, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, वो होता है degree. Angle one is equals to forty degree ऐसे बोला जाएगा, और डिग्री का साइन ये ऊपर इस तरह से लगाया जाता है, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत, ठीक। और जो हम लोग एंगल का मेजरमेंट करते हैं वो एंटी क्लॉकवाइज करते हैं। कैसे करते हैं? एंटी क्लॉकवाइज मेजरमेंट किया जाता है। एंटी क्लॉकवाइज एंगल को ही पॉजिटिव एंगल बोलते हैं। यहाँ पर 40 डिग्री है, ठीक, तो एंटी क्लॉकवाइज एंगल ये आपका क्या कहलाएगा, 40 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। क्या है? एंटी क्लॉकवाइज एंगल, यानी जब तक बोला नहीं जाएगा तब तक वो एंगल एंटी क्लॉकवाइज एंगल होगा, ठीक है। अगर यही एंगल, यही एंगल नीचे की तरफ आ जाए, ठीक, यानी क्लॉकवाइज चला जाए और ये टू है, तो एंगल टू सपोज कर लीजिए आप कि ये 35 डिग्री है, 35 डिग्री है, लेकिन ये पॉजिटिव नहीं कहलाएगा क्योंकि इसका मेजरमेंट यहाँ से क्लॉकवाइज हुआ है, तो इसलिए ये निगेटिव एंगल कहलाएगा। Clockwise negative, anti clockwise जो होता है वो पॉजिटिव होता है और क्लॉकवाइज ये आपका क्या होता है, निगेटिव होता है एंगल, ठीक है। और ये जो डिग्रीज है वो कहाँ से कहाँ तक जा सकती हैं, ठीक, वो आपका ज़ीरो डिग्री से लेकर के 360 तक, ठीक है, 360 तक। अगर पॉजिटिव एंगल की बात करें, ठीक है, तो पॉजिटिव एंगल आपका ज़ीरो डिग्री से 360 डिग्री तक जा सकता है, ठीक, पॉजिटिव एंगल। निगेटिव एंगल की बात करें तो एंगल निगेटिव में भी ज़ीरो से 360 तक जा सकता है, पूरा रोटेट हो सकता है। जैसे यहाँ से शुरू हुआ पॉजिटिव एंगल तो पूरा घूमते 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 एक चक्कर लगाएगा और यहाँ तक आ जाएगा, यानी पॉजिटिव एंगल ज़ीरो से 360 तक का हो सकता है और निगेटिव एंगल भी यहाँ से आया घूमता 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 हुआ घूमता हुआ यहाँ पर आ गया, यानी ये भी निगेटिव में भी आपका ज़ीरो से 360 तक जा सकता है माइनस में, ठीक है, माइनस में। लेकिन अब बात सुनिएगा, जैसे अगर आपको एक एंगल यहाँ पर दिया हुआ है, हम्म, ये एंगल आपका दिया हुआ है, सपोज कीजिए ये, तो यहाँ से आप मेजरमेंट करते हैं तो ये आपका क्या एंटी क्लॉकवाइज ये पॉजिटिव एंगल मिलेगा, ठीक है, ये आपका क्या मिलेगा, पॉजिटिव एंगल। सपोज कर लीजिए कि ये कितना है, ये हमने मान लिया 210 डिग्री है, सपोज कर लिया 210 डिग्री यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। तो अगर आप इसी एंगल का मेजरमेंट यहाँ से करेंगे तो कितना आएगा, 360 माइनस 210 यानी नौ छः पंद्रह, एक सौ पचास, one fifty degree, one fifty degree, one fifty degree. आप इसको पॉजिटिव का 210 डिग्री भी बोल सकते हैं या आप इसको निगेटिव का 150 डिग्री भी बोल सकते हैं। हालांकि निगेटिव पॉजिटिव शो नहीं करते हैं हम लोग, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज ज़्यादा फोकस करते हैं। ये आपका एंटी क्लॉकवाइज जो होता है पॉजिटिव होता है और जो क्लॉकवाइज होता है वो आपका निगेटिव होता है, माइनस वन फिफ्टी डिग्री। यहाँ तक बात समझ में आई? किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक? यहाँ तक कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक? चलिए नोट करिए, इतना इतना नोट करिए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे टाइप्स ऑफ Angles की। टाइप्स ऑफ एंगल, ठीक। इसके लिए सबसे पहले आप करिए एक सर्किल ड्रा कीजिए। यह आपका सर्किल है। सर्किल क्यों ड्रा कर रहे हैं अभी पता चल जाएगा। और ये इसका सेंटर है, ठीक। सेंटर से हमने यहाँ पर इसको मिलाया, ठीक। तो ये पहली रे बनी, पहली रे बनी। अब ये रे और जो दूसरी रे है उसी पर अगर कोइंसाइड हो जा रही है तो वो ज़ीरो डिग्री का एंगल बनाएगी, ज़ीरो डिग्री का एंगल बनाएगी। That is called zero angle. अगर यहाँ पर रे उठी ही नहीं, दोनों रे कोइंसाइड कर रही हैं, तो पहला होगा ज़ीरो एंगल। ज़ीरो एंगल का कोई अस्तित्व नहीं है। ज़ीरो एंगल और वो होता है ज़ीरो डिग्री, ठीक। अब देखिए, अब ये एंगल अगर थोड़ा सा ऊपर उठेगा यहाँ पर, ये, ये दूसरी रे जो है ऊपर उठेगी तो ये कुछ बनेगा एंगल, ठीक है, ये कुछ बनेगा एंगल और ये कहलाएगा एक्यूट एंगल, ठीक। क्या कहलाएगा? Acute angle. दूसरा है क्या? Acute angle, acute angle. Acute angle कहाँ से शुरू होता है? ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा और 90 डिग्री से कम, यानी greater than zero degree and less than 90 degree, ठीक है। 90 डिग्री से कम और ज़ीरो डिग्री से बड़ा, ज़ीरो डिग्री से बड़ा, ठीक है। और acute angle, acute angle greater than zero degree and less than 90 degree, ठीक, लेस देन 90 डिग्री।
यहाँ तक समझ में आया। और आपको थोड़ा और आगे बढ़ाइए तो ये जो आपको रे यहाँ पर पहुँचेगी, जब आपकी रे यहाँ पर पहुँचेगी तो ये जो एंगल बनेगा ये होगा 90 डिग्री का और इसको कहेंगे राइट एंगल। ठीक है, क्या कहेंगे? राइट एंगल। तीसरा आपका है राइट एंगल, क्या बोलेंगे? राइट एंगल। और इसका मेजरमेंट क्या होगा? 90 डिग्री। 90 डिग्री का एंगल राइट एंगल कहलाता है। अब इसको थोड़ा सा और आगे रे को बढ़ाएंगे तो यहाँ तक अगर पहुँचेगा तो यह आपका बनेगा ऑब्ट्यूज एंगल, यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का एंगल जो है वो आपका क्या कहलाएगा? ऑब्ट्यूज एंगल। यानी फोर्थ आपका क्या होगा? ऑब्ट्यूज एंगल। ये छोटी छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए, आप लोग पहले पढ़े भी होंगे। ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल, इसका मेजरमेंट क्या होता है? 90 डिग्री से ज़्यादा और 180 डिग्री से कम। ठीक, यानी जो ऑब्ट्यूज एंगल है वो क्या होगा? Greater than 90 degree and less than 180 degree, 180 degree से कम। ठीक, 180 डिग्री से कम। अब ये जो आपकी रे दिख रही है सामने वाली, इसी के जस्ट अपोजिट एक रे आ जाएगी, ये रे आपकी दूसरी वाली इसके जस्ट अपोजिट आ जाएगी। तो ये जो एंगल बनेगा आपका, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का एंगल जो बनेगा वो आपका क्या बनेगा? स्ट्रेट एंगल। क्या? स्ट्रेट एंगल। और स्ट्रेट एंगल की मेजरमेंट क्या होती है? 180 डिग्री, 180 डिग्री। ठीक है, अब देखिए, अब ये रे और नीचे आएगी यहाँ, ठीक है, और नीचे आएगी, मीन्स आपका यहाँ से घूमते हुए यहाँ पर पहुँचा गया है। ठीक है, ठीक है, तो ये जो एंगल कहलाएगा वो क्या कहलाएगा? रिफ्लेक्स एंगल। क्या? रिफ्लेक्स एंगल। और इसकी जो मेजरमेंट होगी वो रिफ्लेक्स एंगल, राइट एंगल नहीं है ये रिफ्लेक्स एंगल। ठीक है, less reflex angle greater than होगा 180 डिग्री, 180 डिग्री से ज़्यादा और 360 डिग्री से कम, 360 डिग्री से कम। ठीक है, 360 डिग्री से कम। और जब आपका ये रे पहुंचते पहुंचते यहाँ पर फिर से दोबारा इसके ऊपर पहुंच जाएगा, यानी अब आप कहेंगे कि यहाँ से चला, यहाँ से चला और यहाँ तक पहुँच गया, यहाँ तक पहुँच गया, तो उसको कहेंगे कंप्लीट एंगल। क्या कहेंगे? Complete angle.
क्या बोलेंगे इसको आप? कंप्लीट एंगल। क्या? कंप्लीट एंगल। और इसकी मेजरमेंट क्या होगी आपकी? 360 डिग्री। इसमें किसी स्टूडेंट को कहीं पर कोई प्रॉब्लम, ये बहुत पुरानी चीज़ है, आप लोग पढ़ भी चुके होंगे, बताना ज़रूरी था क्योंकि एंगल, लाइंस एंड एंगल्स के शुरुआत में बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता, तो जिसको पता है वो स्किप कर सकते हैं इसको, और जिसको नहीं पता वो थोड़ा सा इस पर ध्यान दे दें, ठीक है। देख लीजिए, इसके बाद नोट भी कर लीजिए आप लोग। और देखते हैं angle addition axiom. Angle addition, addition axiom, ठीक। एक्सियम क्या होता है? ये एक फैक्ट होता है, ठीक है। एक्सियम क्या होता है? ये एक फैक्ट होता है, इसको डिराइव करने की ज़रूरत नहीं होती, इसका प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। एक्सियम एक फैक्ट होता है, एक तथ्य होता है, इसको डिराइव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अब जैसे मेरा नाम क्या है? आसिफ रहमान, तो अब हमारा नाम आसिफ रहमान ये एक फैक्ट है, अब इसको कहीं से प्रूफ करने की हमें ज़रूरत नहीं कि मेरा नाम आसिफ रहमान क्यों है, ठीक है। ऐसी एक्ज्यूम है। तो एंगल एडिशन एक्ज्यूम ये क्या है? जैसे हमारे पास ये एक एंगल दिया हुआ है, ठीक, एंगल आपका ए है, बी है, सी है, इस तरह से आपका एंगल दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बीच में एक और, अ, जो है रे है आपका, वो मान लीजिए डी है, ठीक, मान लीजिए डी है, और यहाँ से यहाँ तक पूरा आपका एंगल जो है, पूरा एंगल यहाँ से यहाँ तक का वो एंगल 3 है, ठीक, और यहाँ से यहाँ तक का एंगल 1 है, यहाँ से यहाँ तक का एंगल 2 है, ठीक है। तो एंगल एडिशन ऑक्सियम क्या कहता है कि angle 1 plus angle 2 is equal to angle 3 होगा। जैसे आप एंगल बढ़ाते जाएंगे तो वो सारे एंगल क्या होते जाएंगे, ऐड होते जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, angle 1 plus angle 2 is equal to angle 3, ये आपका क्या कहलाता है, angle addition axiom, angle addition axiom, ठीक है। अब और समझ लीजिएगा, जैसे हमने कहा कि हमारे पास एक एंगल है, सपोज कीजिए आपके पास एक एंगल है, ये, ये आपके पास एक एंगल है जो 35 डिग्री का है, कितने का है, 35 डिग्री पर। किसी ने इसी पर और एक एंगल बना दिया, सपोज कीजिए 20 डिग्री का, एक और कोई आया वो एंगल बना दिया यहाँ पर 5 डिग्री का, 5 डिग्री का एंगल बना दिया। अब आपका किसी ने पूछा कि टोटल एंगल कितना हुआ, ये बड़ा वाला एंगल, ये बड़ा वाला एंगल ये कितना हुआ, बड़ा वाला एंगल ये कितना हुआ, मीन्स ये जो रे आपको दिख रही है ये, ये एंगल आपका कितना हुआ, जो मैं आपको बोल्ड करके दिखा दे रहा हूँ, ये एंगल कितना हुआ, ये एंगल कितना हुआ। तो जब आपका ये एंगल मीन्स आपका हम मान ले रहे हैं ए बी सी, ठीक है, इस एंगल ए बी सी के वैल्यू के बारे में अगर पूछा गया, कहा गया एंगल ए बी सी की वैल्यू क्या है, एंगल ए बी सी की वैल्यू क्या है, तो बाय एंगल एडिशन ऑक्सियम आप क्या कह सकते हैं कि आप इस एंगल को मान लीजिए ये है डी, मान लीजिए ये है ई, ठीक, आप D B C angle D B C plus angle E B D, angle E B D, ठीक, और एंगल ए बी ई और एंगल ए बी ई, तीनों को क्या कर लीजिए, ऐड कर लीजिए, तो आपको एंगल ए बी सी मिल जाएगा। ठीक है, यही है एंगल एडिशन ऑक्सियम। तो आपका एंगल ए बी सी ये आपका कितना हुआ, ये आपका कितना हुआ 35 degree plus 20 degree plus 5 degree, ये कितना हुआ 60 डिग्री, कितना हो गया 60 डिग्री, ठीक, 60 डिग्री। तो एंगल एडिशन ऑक्सियम यही है कि अगर एक के ऊपर एक एंगल बनता जा रहा है तो टोटल एंगल का जो सम होगा वो सभी बने हुए एंगल्स का क्या होगा, सम होगा। ठीक है, एंगल का सम होगा, वही टोटल एंगल हो जाएगा आपका। ठीक है, अब आप बात करते हैं complementary angles की। किसकी बात करते हैं, complementary angle, complementary angles, complementary angles, complementary angles ये क्या होते हैं, दो एंगल्स, दो ऐसे एंगल जिनका सम करने पर कितना आए 90 डिग्री, वो दो एंगल्स कहलाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, या फिर उनको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट टू ईच अदर। ठीक है, तो complementary angles डेफिनेशन लिख लीजिए, two angles, two angles sum of whose, sum of whose measurement, sum of whose measurement is 90 degree, is 90 degree, ठीक। दो एंगल जिनका सम करने पर हमें 90 डिग्री मिले तो वो दोनों एंगल्स कैसे कहलाते हैं? complementary angles कहलाते हैं, ठीक है, complementary angles कहलाते हैं। अब आप इसको नोट कीजिए, रब कर दें तब आपको आगे बताएं। ये बात समझ में आई? Complementary angle means two angle sum of whose measurement is 90 degree. इसको नोट कीजिए, आगे बता रहे हैं। तो डिफिनीशन हमने लिख दी थी, ठीक। अब समझिए complementary angle, समझिए कि sum of whose angles 90 degree. जैसे आपके पास ये 90 डिग्री का एंगल है, ठीक, ये 90 डिग्री का एंगल है। यहाँ से एक एंगल गया आपका, ये मान लीजिए है आपका x डिग्री, ठीक, ये आपका x डिग्री और ये है आपका y डिग्री, ठीक, y डिग्री, और दोनों मिला के क्या बना रहे हैं? 90 डिग्री, 90 डिग्री, ठीक। और complementary angle की डिफिनीशन हमने क्या लिखवाई है? Two angles, two angles sum of whose measurement, जिनका सम कितना हो, जिनका सम हो 90 डिग्री। अब देखिए इसका और इसका sum by angle addition axiom से इन दोनों का सम क्या 90 डिग्री नहीं है? तो क्या x और y एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट नहीं है? बिल्कुल हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से लिख सकते हैं x degree plus y degree is equals to 90 degree, ठीक। यही तो कहा गया complementary angles में कि two angles sum of whose measurement, दो एंगल्स जिनका, जिनके मेजरमेंट का सम किसके बराबर हो 90 डिग्री के, उसे complementary angle या समपूरक कोण कहते हैं, हिंदी में समपूरक कोण कहते हैं, ठीक है। X degree plus y degree equals to 90 degree. तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे क्या, इससे क्या मतलब क्या निकला, यहाँ से मतलब निकला x degree is a complement of, is a complement of, संपूरक है, x डिग्री जो है वो संपूरक है, कॉम्प्लीमेंट है, complement x degree is a complement of y degree, y degree, ठीक। इससे क्या मतलब निकल के आया कि x डिग्री जो है वो y डिग्री का कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि x मदद कर रहा है y की 90 डिग्री बनाने में, 90 डिग्री करने में x की मदद कौन कर रहा है, y। x को, x को 90 डिग्री तक पहुंचने के लिए कौन मदद कर रहा है, y डिग्री। तो क्या कहेंगे, x is a complement of y, ठीक है, या फिर उल्टा भी बोल सकते हैं, y is a complement of x, y degree is a complement of is a complement of x degree, ठीक, complement of x degree. Y degree is a complement of x degree, ठीक है। Y क्या है, x का संपूरक है। Y क्या है, x का संपूरक है, ठीक है। Y क्या x का संपूरक है, यानी x डिग्री को 90 तक पहुंचने में कौन मदद कर रहा है, y। तो y क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट ऑफ x। ये क्या लिख सकते हैं, दोनों बातें लिख सकते हैं, x is a complement of y, x is a complement of y, क्योंकि y को भी 90 तक पहुंचने में मदद कौन कर रहा है, x। तो x is a complement of y, ठीक है। अब पहली बात जो यहाँ पर लिखी गई है कि x is a complement of y, x is a complement of y। अच्छा, x की यहाँ से वैल्यू क्या आएगी, x degree plus y degree is equal to 90 degree, ये लिखा हुआ है, ठीक। तो x डिग्री की वैल्यू क्या आएगी यहाँ से, 90 degree minus x degree, x degree is equal to 90 degree minus y degree, sorry minus y degree, minus y degree, ठीक है। यानी x, x डिग्री कॉम्प्लीमेंट था किसका, y डिग्री का, या फिर ये लिख सकते हैं कि 90 minus y degree is a complement of y, 90 minus y degree is a complement of y, या फिर ये भी लिख सकते हैं y degree is a complement of 90 minus y degree, ठीक है। तो x, x की जहां हम लोग 90 माइनस y भी लिख सकते हैं। तो एक बात और यहाँ से समझ में आ गई क्या, कि 90 minus y degree, 90 minus y degree ही तो x है, तो यही बात दोबारा से लिख रहे हैं, x is a complement of y, ठीक, यानी 90 माइनस y किसका कॉम्प्लीमेंट होगा, y का। Y का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, 90 माइनस y, y का कॉम्प्लीमेंट 90 माइनस y, y का कॉम्प्लीमेंट 90 माइनस y, या फिर ये भी लिख सकते हैं y is a complement of 90 minus y, ठीक है। तो y is a complement of, is a complement of, y is a complement of 90 minus y, ठीक, y। अब यहाँ से आपने x निकाला था, अब यहीं से आप y निकालिए। Y degree is equal to 90 minus x degree, 90 minus x degree, और इस y डिग्री को यहाँ पर रख दीजिए। तो क्या लिखेंगे कि x degree, x is a complement of 90 minus x, ठीक। क्या लिखेंगे यहाँ से कि x, यहीं से लिखना है सारी बात, x is a complement of, complement of X is a complement of Y की जहां 90 माइनस एक्स, ठीक। और दूसरी लाइन हम लोग लिख सकते हैं क्या, 90 minus x is a complement of x degree, ठीक। यहाँ से बात समझ में आई। यानी दो एंगल जिनका सम, दो एंगल्स जिनका सम 90 डिग्री हो वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट कहलाते हैं। अगर x का कॉम्प्लीमेंट पूछा जाए तो x का complement 90 minus x, 90 minus x का कॉम्प्लीमेंट पूछा जाए तो x, ठीक है। आप एक ही बात याद रखिए, चाहे y की बात याद रखिए चाहे x की बात याद रखिए, हमने दोनों बात आपको बता दी है, ठीक है। Y अगर पूछा जाए y का कॉम्प्लीमेंट क्या है तो 90 माइनस वाई, y का complement 90 minus y, 90 minus y का कॉम्प्लीमेंट y, क्योंकि आप कॉम्प्लीमेंट मीन्स एक दूसरे के समपूरक, एक दूसरे के समपूरक कि उन दोनों एंगल को ऐड करने पर आपका सम कितना आ जाए 90 डिग्री। अब देखिए हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि x is a complement of 90 minus x, x is a complement of 90 minus x, यही तो हम बोल रहे हैं यहाँ पर। तो x 90 माइनस x का कॉम्प्लीमेंट क्यों है, क्योंकि x और 90 माइनस x को ऐड करने पर सम 90 डिग्री आ रहा है, इसीलिए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, बात समझ में आ गई। और 90 माइनस x, x का कॉम्प्लीमेंट क्यों है, क्योंकि इन दोनों को भी ऐड करने पर आपका आंसर 90 डिग्री आता है, ठीक है। यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम, आप ये चीज़, ये दोनों स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़ लीजिए, ध्यान से आपके दिमाग में होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए, ठीक है, कि x का कॉम्प्लीमेंट 90 माइनस एक्स और 90 माइनस एक्स का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, x, ठीक है। नोट करिए, नोट करिए। Supplementary angles, supplementary angles, supplementary angles, ठीक। ऐसे दो एंगल जिनका सम 180 डिग्री हो उसे क्या बोलेंगे, supplementary angles, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप पहले भी पढ़ चुके हैं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन ही सबसे इंपॉर्टेंट है। supplementary angles, ऐसे दो एंगल जिनका सम क्या हो 180 डिग्री, उसे क्या बोलेंगे, supplementary angles. तो डेफिनेशन लिख लीजिए, two angles, two angles sum of, sum of two angles, sum of whose measurement, whose measurement is 180 degree. अब whose measurement is 180 degree, ये वायर बहुत डिस्टर्ब कर रहा है। Whose measurement is 180 degree are called, are called supplementary angles, supplementary angles, supplementary angles। ठीक, डेफिनेशन नोट कीजिए, वायर सही कर दें। ठीक है, supplementary angles. अब इसको समझिए ध्यान से। जैसे हमने एक लाइन ड्रा की, एक लाइन जो होती है वही होती है supplementary angles. स्ट्रेट लाइन ही तो होता है 180 डिग्री। ठीक ठीक। अब इस पर हमने कोई एंगल बनाया, मान लीजिए ये एक्स डिग्री और ये वाई डिग्री। ठीक, तो according to the definition sum of two angles क्या होना चाहिए, 180 डिग्री, यानी x degree plus y degree is equal to 180 degree, यही तो होना चाहिए। तो आप क्या कहेंगे कि x is a supplement of y, x is a supplement of y, supplement of y। X किसका सप्लीमेंट है, y का, क्योंकि x y को 180 डिग्री होने में मदद कर रहा है, इसलिए x is a supplement of y। या फिर ये कहें कि x is a supplement of y क्यों है, क्योंकि x plus y 180 degree है। इसी तरह से y is a supplement of, y is a supplement of x। ठीक, y is a supplement of x, y जो है x को 180 डिग्री होने में मदद कर रहा है, या फिर ये कहें y और x को ऐड करने पर सम 180 डिग्री आ जाता है, इसलिए आप क्या कहेंगे कि y is a supplement of x। ठीक, यहाँ तक बात समझ में आई, कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब देखिएगा, आपने लिखा x is a supplement of y, x को यहाँ से क्या लिख सकते हैं, x को हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं 180 डिग्री माइनस y। ठीक, तो हम लोग एक और चीज़ लिख सकते हैं x की जहाँ पे 180 डिग्री माइनस y लिख दीजिए। तो क्या लिखेंगे, 180 degree minus y is a supplement of, is a supplement of क्या, किसका supplement, 180 degree minus y supplement है किसका, y का। ठीक, या फिर ये एक और चीज़ लिख सकते हैं यहाँ पर, y is a supplement of, y is a supplement of किसका, x means 180 degree minus y, ठीक। अब जैसे आपने यहाँ पर x निकाला वैसे ही आप यहाँ पर y भी निकाल सकते हैं। तो y is equal to क्या हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस x। तो y की जहाँ अब x लिखिए तो क्या आप लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि x is a supplement of, x is a supplement of y की जहाँ पर क्या 180 degree minus x, supplement of 180 degree minus x, ठीक। और दूसरी चीज़ यहाँ पर 180 डिग्री माइनस x, y की जहाँ 180 degree minus x is a supplement of, is a supplement of x, ठीक। तो ये अल्टीमेटली आपको ये चीज़ याद रखनी है कि x किसका सप्लीमेंट है, 180 डिग्री माइनस x, 180 degree minus x किसका सप्लीमेंट है, x का। यानी x का सप्लीमेंट कितना, 180 degree minus x, 180 degree minus x का सप्लीमेंट कितना, x। या फिर y के बारे में बोला जाए, सेम चीज़ y के बारे में भी बोली जा सकती है कि y is a supplement of 180 degree minus y, 180 degree minus y का सप्लीमेंट y, ठीक है। ऐसा क्यों, क्योंकि x और 180 डिग्री माइनस x को ऐड करने पर आंसर कितना आता है, सम कितना आता है, 180 डिग्री, ठीक है। 180 degree minus x plus x 180 degree, दोनों का सम 180 डिग्री आ रहा है, इसलिए ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, सप्लीमेंट हैं, ठीक है। X is a supplement of 180 degree minus x and 180 degree minus x is a supplement of x। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी स्टूडेंट को? अब देखिए एंगल बाइसेक्टर, क्या angle bisector, angle bisector, angle bisector ये क्या होता है? एंगल बाइसेक्टर यानी बाइसेक्टर मीन्स दो बराबर भागों में बांटने वाला, ठीक। जैसे आपने यहाँ पर एक एंगल ड्रा किया, ठीक, एक एंगल ड्रा किया, एंगल है आपका ए बी सी, एक एंगल ड्रा किया। अब इस एंगल का पूछा गया एंगल बाइसेक्टर निकालिए, तो आपने इस यहाँ से एक रे ड्रा किया, रे ऐसा ड्रॉ किया ताकि ये पार्ट और ये पार्ट दोनों आपस में क्या हो, इक्वल। मान लीजिए ये वन है, ये टू है, ठीक है, ये वन है, ये टू है, ठीक, और ये आपका डी है, ये आपका डी है। तो बी डी, बी डी क्या कहलाएगा, बी डी जो है आपका एंगल बाइसेक्टर कब कहलाएगा, जब वन और टू क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। यानी बी डी क्या है आपका, B D is angle bisector, angle bisector इफ, इफ कब बीडी एंगल बाइसेक्टर कब होगा, जब ये इसको और इसको दोनों को इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, यानी इस पूरी एंगल को इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा। BD is angle bisector if it divides, it divides angle ABC equally, if, if it divides, किसको डिवाइड करेगा ये बीडी, बीडी इस एंगल को डिवाइड करने आया है। If it divides angle A B C equally, equally A B C equally in two parts, in two parts, दो बराबर भागों में अगर इसको बांटता है तो वो क्या कहलाएगा आपका, वो आपका कहलाएगा बीडी क्या कहलाएगा, एंगल बाइसेक्टर। अगर वो एंगल को दो बराबर भागों में इक्वली इन टू पार्ट्स में डिवाइड करता है, यानी कहा जाए तो एंगल वन इक्वल होना चाहिए एंगल टू के लिए, ठीक है। एंगल वन और एंगल टू अगर आपस में इक्वल है ये दोनों, तो बीडी क्या कहलाएगा, दैट इंप्लाइज, तब आपका बीडी क्या कहलाएगा, angle bisector. BD is angle bisector, is angle bisector. Note करिए यहाँ तक, यहाँ तक नोट कीजिए, नोट कीजिए, क्लियर है, नोट करिए।